अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले तो मेरा चैनल जाके सब्सक्राइब कर लें फ़ौरन से। मेरा ना बहुत टाइम से दिल कर रहा था कि मैं बुफेलो विंग्स KFC वाले ऑर्डर करूँ। फिर मैंने सोचा कि ऑर्डर करने से बेहतर क्यों नहीं है कि मैं ख़ुद बनाती हूँ और मैं उससे अच्छे और बेहतर बना सकती हूँ, तो फिर ऑर्डर क्यों करना। चलें अब हम इसकी रेसिपी की तरफ चलते हैं। रेसिपी के लिए मैंने इसके सबसे पहले चिकन के विंग्स निकाल लिए, उसको अच्छी तरीके से वॉश कर लिया। फिर मैंने जो भी मसाले ऊपर मेंशन करती जाऊँगी मैं, लाल मिर्च powder, chilli flakes, black pepper, नमक, लहसुन अदरक का पेस्ट, दही, क्वान्टिटी मैं ऊपर साथ साथ मेंशन करती जाऊँगी। फिर उसके बाद मैंने अपने विंग्स के अंदर दही मैंने ऐड करा। दही जो है वो ज़्यादा थिक भी ना हो, नहीं हो और ज़्यादा पतला भी ना हो। नॉर्मल आपको एवरेज उसमें दही लेना है और आपको अच्छी तरीके से इसके अंदर मिक्स कर देना है। फिर आपको चिकन के अंदर दही छोड़ देना है पाँच मिनट के लिए। फिर आप इसके अंदर ब्लैक पेपर, लाल मिर्च पाउडर, चिली फ्लेक्स, लहसुन अदरक का पेस्ट और हाफ़ लेमन स्क्वीज़ कर देंगे। ये चीज़ें हमने ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से मैरिनेट कर देना है। अच्छी तरीके से मिक्स करके अच्छी तरीके से मैरिनेशन के लिए रख देना है। मैं मैंने इसको पूरे पूरे एक घंटे के लिए मैरिनेट किया था। मैरिनेशन के बाद अब हम इसकी कोटिंग की तरफ चलते हैं। पहले मैं हमने इसके अंदर मैदा ऐड करा, ब्लैक पेपर ऐड करा, चिली फ्लेक्स ऐड करी, नमक ऐड करा और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। ये हमारी कोटिंग का जो मैदा है ये भी अच्छी हो गया, तैयार हो गया। फिर हमने अपने विंग्स मैरिनेट हमारे हो गए थे। हमने एक बाउल में ना ठंडा पानी भी ले लेना है। सबसे पहले हमने मैदे के अंदर कोट करना है और फिर उसके बाद मैदे के अंदर कोट करने के बाद हमने इसको ठंडे पानी के अंदर डिप कर देना है। फिर ठंडे पानी से हमने इसको निकाल के वापस एक दफ़ा मैदे के अंदर कोट कर देना। मैरिनेशन और कोटिंग आप देख लेना कि मैं कैसे कर रही हूँ, बिल्कुल ऐसे एग्जैक्ट करोगे तो आपके विंग्स बहुत मज़ेदार बनेंगे। अब ये हमारे विंग्स ना मैंने अच्छी तरीके से कोट कर लिए हैं। मेरे सारे विंग्स मैंने अच्छी तरीके से कोटिंग करके रख दिए थे। अब हम सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं, वो है बुफेलो सॉस बनाना। उसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हैं लहसुन चॉप किया हुआ, butter, ketchup, chilli garlic ketchup, hot sauce, Worcester sauce, black pepper, नमक और ऑयस्टर सॉस और हनी। बस ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमने इसके अंदर ऐड करना है। फिर हमने अपने बटर को मेल्ट करा और उसके अंदर जो गार्लिक है वो हमने अच्छे से सौते कर लिया। उसके बाद हमने इसके अंदर चिली गार्लिक सॉस ऐड करा। फिर हमने इसके अंदर केचप ऐड कर दी, ऑयस्टर सॉस ऐड करा, वर्सेस्टर सॉस ऐड करा और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करा। फिर हमने इसके अंदर ब्लैक पेपर और नमक ऐड करा। सॉस बनाते वक्त आपने ख्याल रखना है कि आपकी जो फ्लेम है ना वो बिल्कुल लो होनी चाहिए, बिल्कुल लो। फिर इसके अंदर हमने हनी ऐड करा। हनी को ऐड करने के बाद हमने इसको अच्छी तरीके से मिक्स करा। सबसे एंड में हम इसके अंदर हॉट सॉस ऐड करेंगे और हॉट सॉस सबसे एंड में ऐड करने का मकसद ये होता है कि हॉट सॉस का जो टेस्ट है ना वो ज़्यादा अच्छा आना चाहिए। अगर आप पहले डाल दोगे तो वो इतना ख़ास नहीं आएगा।
फिर हमने अपने विंग्स फ्राई कर लिए। अच्छे से जब तक आपको गोल्डन ब्राउन कलर के ना विंग्स फ्राई हों, तब तक आपने इसको गोल्डन ब्राउन कलर के विंग्स फ्राई करने हैं। फिर उसके बाद जब आपके गोल्डन ब्राउन अच्छा सा शैलो सा कलर आ जाए ना इसका बहुत प्यारा सा, फिर आप उसको अपने सेपरेट प्लेट में आप इसको निकाल लो विंग्स को। सारे विंग्स को मैंने सेपरेट प्लेट में निकाल लिया फ्राई करके। फिर उसके बाद मैंने अपने जो सॉस है उसके अंदर ये विंग्स को ऐड कर देना और इसको सौते कर लेना। इस स्टेज पे आपको फ्लेम हाई रखनी है और बस टू टू थ्री मिनट्स का ना आपने इसको सौते करना है जल्दी से और फिर इसके ऊपर सेसमी सीड अच्छे से स्प्रेड कर दो और ये हमारे विंग्स बिल्कुल रेडी हो गए हैं। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि जब आप ये खाओगे ना तो फिर आप हमेशा यही खाओगे और ऐसे बनाकर खाओगे और आप के के बिल्कुल भूल जाओगे। और मैं इस टाइम पे मैं आपको टेस्ट करके भी दिखाती हूँ कि ये कैसे बना है। ये बहुत अच्छे बने थे, बहुत गर्म थे, इसलिए फिर मैंने तो रख दिया, मैंने उसके बाद आराम से बैठ कर खाए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो do subscribe my channel, subscribe करो सब्सक्राइब करो। ओके, अल्लाह हाफिज़।